मसूड़े क्यों फूल जाते हैं? पायरिया रोग का कारण क्या है? जरा सोचिए, जब आपके हाथ में एक कट हो जाए, उस कटे हुए स्थान पर जब कीटाणु प्रवेश करते हैं तो हमारा शरीर स्वतः ही एक रक्षात्मक प्रतिक्रिया से हमारे शरीर की रक्षा करता है। इस प्रक्रिया को प्रतिरक्षा तंत्र कहते हैं। यह कटा हुआ स्थान बाद में लाल, सुजा हुआ एवं गर्म हो जाता है। इसी प्रकार से हमारा शरीर उस कटे हुए घाव में कीटाणु के प्रवेश होने से लड़ता है। यह हमारे शरीर का प्राकृतिक रक्षा तंत्र है जो स्वतः ही और हमेशा होता है। क्या यह प्रक्रिया हमारे शरीर में बहुत सालों से चल रही है और क्या यह प्रक्रिया आगे भी निरंतर चलती रहेगी? हम इसे पहचान नहीं सकते जब यह होती है। यह स्वतः ही होती है और हमारे शरीर की कीटाणुओं से रक्षा करती है। आपके मसूड़े दांतों को घेर के रखते हैं और इन मसूड़ों के चारों तरफ ब्रश करने के बाद यदि प्लाक, पीला चिपचिपा या कैलकुलस टार्टर कीटाणु बाहुल्य बचा रह जाता है, जिससे हमारा शरीर हमेशा की तरह इन कीटाणुओं को पहचान कर इन कीटाणुओं से हमारे शरीर की रक्षा करता है। ये कीटाणु दांतों के चारों तरफ इकट्ठा होने लगते हैं, जिनको ब्रश करके निकालना आवश्यक हो जाता है। इसी तरह कैलकुलस टार्टर को दंत चिकित्सक पीरियोडोंटिस्ट के द्वारा सफाई करके निकाला जाता है। जब कभी शरीर में समस्या आती है तो हमारा प्रतिरोधी तंत्र इस प्लाक टार्टर को निकाल नहीं पाता, तो यह किसी तरीके से लड़ता रहता है। इसलिए हमारे मसूड़े बहुत लाल, सूजे हुए एवं कई बार मसूड़ों से खून, ब्लीडिंग गम्स एवं दर्द होने लगता है। मसूड़ों में सूजन के साथ दांतों एवं मसूड़ों के बीच एक पॉकेट, परियोडोंटल पॉकेट कीटाणुओं का घर बनने लगता है, जिससे कीटाणुओं को और वृद्धि करने के लिए जगह मिलती है, जिससे शरीर में ताकतवर प्रतिरोधी क्रियाएं होती है, इसलिए पॉकेट और बड़ा होने लगता है।
हमारे शरीर में तब तक प्रतिरक्षा क्रियाएं चलती रहती है जब तक यह प्लाक /टार्टर पूरी तरह निकल न जाए या इसके विरुद्ध जीत न जाए। हमारा शरीर लगातार इस संक्रमण एवं कीटाणुओं से लड़ता रहता है, जिससे लगातार मसूड़ों के चारों तरफ की आवृत हड्डियों का नुकसान होता रहता है और मसूड़ों से संबंधित बीमारियां होती है, जिसे मूलतः पायरिया पीरियोडोंटाइटिस कहते हैं। जब हमें इस संक्रमण के स्रोत कीटाणु को हटाने की ज़रूरत होती है तो यह मसूड़ों का प्रदाह, गर्म सूजन खत्म होने लगता है। इसे हम नियमित ब्रशिंग एवं नियमित दंत चिकित्सा परामर्श से दूर कर सकते हैं, जिससे कीटाणुओं का संक्रमण कम होने लगता है। हमारा शरीर खुद कहता है कि यदि कीटाणु का बहुत ज़्यादा संक्रमण नहीं है तो मुझे भी लड़ने की ज़रूरत नहीं है, जिससे मसूड़े कम सूजे हुए, रक्त रहित एवं कम लाल दिखते हैं। इस प्लाक एवं टार्टर से हमारा शरीर लगातार लड़ते रहता है। इससे नियमित ब्रशिंग, दंत चिकित्सा परामर्श से बचा जा सकता है।